ये जल्द जल्द
मारूफ सर, रशिया अपने पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव और मिलिट्री ऑब्जेक्टिव के साथ आगे बढ़ रहा है।
हाँ।
मैं माफी के साथ रोक रही हूं सर, एक आंकड़ा आ रहा है यूक्रेन की तरफ से, एक आंकड़ा दिया दिया गया है कि एक सौ अट्ठावन लोगों की मौत हो गई है रूस के हमले में। यूक्रेन का बड़ा बयान, एक सौ अट्ठानबे लोगों की मौत, तीन बच्चे भी मरने वालों में शामिल हैं। यूक्रेन की तरफ से यह बयान जारी कर कहा गया है। रू, रूस एक के बाद एक अटैक कर रहा है। आज तीसरा दिन है इस, इस युद्ध का और यह संकट हम बढ़ता हुआ ही देख रहे हैं। यूक्रेन ने इस बीच जानकारी ये दी है, एक सौ अट्ठानबे लोगों की जान गई है और इन मरने वालों में तीन बच्चे भी शामिल हैं। जी मारूफ सर, आप अपनी बात कंप्लीट कीजिए, फिर मैं सौरभ जी के पास जाती हूँ।
या देखिए, मैं यही संक्षेप में कहना चाहता हूं कि इसमें कुछ सिविलियन की मौत होएगी और भी होगी, और मैं रूस का साइड नहीं ले रहा हूं। यही चीज अगर आप नेटो की लड़ाइयां को देखें, चाहे जो उन्होंने पुराने युगोस्लाविया में किया था, चाहे उन्होंने इराक में किया, चाहे अफगानिस्तान में, बहुत से सिविलियन लोग बेचारे मारे जाते हैं।
जी।
और मैंने पहले ही आपको बोला था कि लड़ाई में सबसे बड़ा नुकसान आम आदमी का होता है।
आम आदमी का होता है।
और दूसरी बात यह है कि ये जो अभी सिचुएशन है, इसके अंदर मेरे को लग रहा है कि अगले दो से तीन दिन के अंदर बात कंट्रोल में आ जाएगी।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और लोग अगर बचना चाहते हैं, हमारे चैनल को तो कोई यूक्रेन में देख नहीं रहा होगा, लेकिन अगर बचना चाहते हैं तो जब तक अंदर अपने कमरों में या घरों में बैठे रहे, तब तक उनकी सुरक्षा का सबसे बड़ा ये एक चांस है।
हम्म हम्म हम्म। ठीक है, ठीक है,
अगर शहर में स्ट्रीट में निकल गए, स्ट्रीट फाइटिंग में अगर वो फंस गए, तो उनका बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है।
ठीक ठीक है सर, मैं आपके पास वापस आऊंगी।
ये।
सौरभ शुक्ला जी भी हमारे साथ बने हुए हैं, External affairs expert and editor in chief in News Mobile के।
जी।
सर, क्रूड से लेकर गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक है रशिया।
बिल्कुल।
फॉरेन रिजर्व की बात करें तो पांचवें पोजीशन पर है। पाबंदियां लगाई गई हैं, अलग अलग देशों की तरफ से ऐलान कर दिया गया। उन पाबंदियों के बाद अब रशिया कितना तैयार है?
मैं आपको बताऊं कि देखिए, व्लादिमीर पुतिन ने एक तो कैलकुलेटेड जिसे कहते हैं स्ट्राइक किया है, दूसरा उनको जो बहुत कम लोग इस बात को जानते हैं कि चीन जो है, चीन का इसमें अहम रोल है। चीन ने उनको ये एक जिसे कहें कि रीएश्योरेंस दिया है कि आप एक तो आपकी जो बाउंड्री हमारे साथ है वहां से अपने जो, जो सैनिक हैं आप उसको रीडिप्लॉय कर सकते हैं। दूसरा, चीन ने उनको ये भी एश्योरेंस दिया है कि हम आपकी मदद करेंगे आर्थिक तौर के में, क्योंकि जब आप पे सैंक्शन लगेंगे तो पूरे विश्व को चीन की तरफ भी एक रुख करके देखना चाहिए कि क्योंकि ये जो हो रहा है मंजर आप देख रहे हैं, इसमें जो चीन है वो उनके साथ मिलिटरीली इन्वॉल्व नहीं होगा, पर स्ट्रेटेजिकली जितना इन्वॉल्वमेंट चीन का है वो बहुत अहम है। दूसरी बात आपने कहा कि इकोनॉमिक जो रशिया पे इम्पैक्ट होगा, जाहिर बातें होगा। रूस में ऑलरेडी ये बात काफी ज्यादा थी और अगर आप देखें रूस की कई शहरों में, जबकि वहां पर बड़ा एक मीडिया भी बड़ा कंट्रोल्ड है और स्टेट का एक बड़ा प्रेशर रहता है, कई चाहे पीटर्सबर्ग हो चाहे मॉस्को, वहां प्रोटेस्ट भी हुए हैं, लोगों ने इस बात प्रोटेस्ट किया है।
जी हाँ।
कोरोना में इतनी ज्यादा लोगों की मौतें हुई हैं तो रूस जो है इकोनॉमिकली उसमें इंपैक्ट होगा, पर वहां पर जो शासन है, जो राष्ट्रपति पुतिन है और उनके जो ओलिगार्क्स जो मित्र हैं और उन सब ने इतना पैसा वहां पर इकट्ठा किया है कि उन सबको चिंता नहीं है और वो अपनी महत्वाकांक्षा के चलते ये कर रहे हैं, क्योंकि उनको ये भी लग रहा है कि अगर ये उनके पास मौका है जो पूरा एक ग्रेटर जिसे कहते हैं सोवियत यूनियन बनाने का, यूक्रेन उसकी एक कड़ी है।
जी।
पर एक चीज बताऊं, यूक्रेन भी काफी बड़ा वीट एक्सपोर्टर है और यूक्रेन में इस तरह की तबाही होगी तो विश्व में इसका इंपैक्ट होगा और वहां पर खाद्य पदार्थ के।
बिल्कुल सौरभ सर।